मैं शिखा श्रीवास्तव, मेरे चैनल Tips Theatre में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज फिर आपके लिए बिल्कुल नया वीडियो लेकर आई हूँ, तो चलिए देखते हैं उस वीडियो को।
दोस्तों आज मैं आपको बताने वाली हूँ, यदि आपके कपड़ों में इंक का दाग लग जाए तब आप उस दाग को बहुत आसानी से कैसे निकाल लें। तो आप देख रहे हैं ये जो शर्ट है इसमें भी इंक का दाग लग गया है। ज़्यादातर पेन जो होती है वो जेब में होती है और इंक का दाग कैसे लग जाता हमें पता ही नहीं चलता है। चाहे बॉल पेन हो दोस्तों, चाहे इंक वाली जो हमारी पेन आती है उसकी स्याही हो, दोनों में से कुछ भी का दाग लगा हो तो उसे हम किस तरह से हटाएं, बस आज मैं आपके साथ यही बताने वाली हूँ। शायद ये समस्या कई लोगों के साथ सामने आई होगी, कपड़ों में दाग लग ही जाता है और ख़ासकर हमारे बच्चों की यूनिफॉर्म में तो कई बार लग जाता है। तो ये मेरे हस्बैंड की शर्ट है, इसमें भी स्याही का दाग लग गया है, इंक का दाग लग गया है। बहुत ही बढ़िया तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो जब भी ऐसा हो जाए दोस्तों, कपड़ों में स्याही का दाग, इंक का दाग लग जाए, आप पहले तो आप उसे गीला बिल्कुल ना करें, सूखा ही रहने दें। और उसके बाद दोस्तों इसे छुटाने के लिए आपको आपके घर की ही चीज़ को लेना है जो कि ज़्यादातर आपके घर पर हमेशा ही रहती है। तो दोस्तों वो सीक्रेट इंग्रेडिएंट है जिससे आप किसी भी तरह के पेन की इंक के दाग को आसानी से रिमूव कर सकते हैं, वो है दूध। जी हाँ दोस्तों, इसके लिए आपको लेना है कच्चा दूध। कोशिश करें दोस्तों कच्चा दूध हो, जैसे हम दूध को गर्म करते हैं ना दोस्तों, तो उस दूध का थोड़ा सा हिस्सा, दो चम्मच एक चम्मच आप दूध अलग से निकाल के रख लें। तो मैंने भी यहाँ पर कटोरी में कच्चा दूध लिया है, इस दूध को मैंने गर्म नहीं किया था और बाकी दूध को गर्म कर दिया है। तो टूथब्रश की मदद से आपको दूध को धीरे-धीरे इसमें डालते जाना। देखिए दोस्तों, मैं इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करूंगी, बिल्कुल भी कट नहीं करूंगी, ताकि मैं आपको लाइव इसका डेमो दिखा सकूं कि किस तरह से दाग हल्का हो रहा है। तो आप देख रहे हैं जैसे मैं लगा रही हूँ, मैंने यहाँ पर ये कार्डबोर्ड बॉक्स रखा है मेरा, ये चॉपर, तो मैंने इसे इसके अंदर इसलिए रखा है दोस्तों ताकि जो इंक जो फैल रही है दूध डालने से वो इस शर्ट के पीछे के हिस्से में ना लगने पाए, इसलिए मैंने इसे सेपरेट कर दिया है। तो आप भी किसी भी चीज़ से सेपरेट कर सकते हैं, कोई आप स्टील की प्लेट ले सकते हैं दोस्तों, कोई भी स्टील की प्लेट भी रख दें ताकि आगे के हिस्से में जो इंक लगी है शर्ट के, वो शर्ट के पीछे के हिस्से में लगने ना पाए। बस अब आप देखिए दोस्तों, मुश्किल से दो से तीन बार कच्चे दूध में आपको इस ब्रश को डुबाना है। स्याही का दाग शायद अब आपको हल्का दिख रहा होगा और देखते ही देखते ये दाग बिल्कुल ही गायब हो जाएगा। उसके बाद आप इसे खूब अच्छी तरह से साबुन के पानी में धोएं, आप उसके बाद इसे सनलाइट में सुखा दें। दोस्तों वैसे ना धूप में ज़रूर सुखाना चाहिए कपड़ों को। धूप में सुखाने से भी कपड़ों में जो कई बार रंग लग जाता है, दाग लग जाता है, तो वह उड़ जाता है, निकल जाता है। तो ये देखिए पूरा एक चम्मच दूध मैंने भर के इसमें डाल दिया है और अब मैंने इसे हाथों से अच्छी तरह से रब कर दिया है।
ये देखिए, अब आपको मैं इसे हटाकर दिखा रही हूँ। आपको खुद को अंतर महसूस हो रहा होगा कि अरे वाह, हाँ रंग तो बहुत हल्का हो गया है। ये देखिए, जबकि अभी शर्ट का ये हिस्सा दूध से गीला हो गया है, इसलिए आपको थोड़ा सा नीलापन दिखाई दे रहा है। तो ऐसा लगे आपको दोस्तों तो आप इसे फिर से थोड़ा सा दूध डाल सकते हैं। वैसे मैंने अभी इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है ताकि आपको इसे मैं अच्छी तरह से एक बार फिर से रगड़ कर दिखा सकूँ। फिर उसके बाद हम इसे वॉश करेंगे ना दोस्तों, तो जो हल्का सा नीला आपको लग रहा है वो भी बिल्कुल नहीं दिखेगा। ये देखिए, ये वही शर्ट है दोस्तों जिसमें इतनी ज़्यादा स्याही लगी थी। बस अब आप इस स्याही के दाग को जो थोड़ा बहुत भी आपको झलक दिखाई दे रही है, साबुन के पानी में जैसे ही हम इसे डालेंगे या सादे पानी में भी, तो भी ये दाग निकल जाएगा। तो आपके सामने अभी मैंने थोड़ा सा साबुन, सादा पानी ही डाला है और अब टब में मैंने पानी भर कर रखा था, उसमें डुबा दिया है। चलिए अब आपको मैं निकाल कर दिखाती हूँ। इसके बाद आप चाहें तो साबुन के पानी में धोएं, नहीं भी धोएंगे दोस्तों तो भी दाग निकल जाएगा। कच्चा दूध बहुत ही आसानी से बहुत सारे दाग निकलते हैं दोस्तों। मैं तो ये चीज़ हमेशा आजमाती आई हूँ। मेरे बच्चे भी जब स्कूल जाते थे, कॉलेज जाते हैं, तो कई बार स्याही लगा आते थे कपड़ों में, इंक लगा आते थे स्कर्ट में या फिर वाइट ड्रेस में, तो जिसे देख कर लगता था अरे हम कैसे निकालेंगे, परंतु बहुत आसान है निकालना। आप एक बार यदि आपके साथ कभी किसी कपड़ों में स्याही लग जाए, इंक लग जाए, तो इस मेथड को ज़रूर ट्राई करके देखना, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा दोस्तों। इसके अलावा कच्चे दूध से यदि कीचड़ के दाग लग जाते हैं, बारिश में आपने देखा होगा कई बार बारिश के जो छींटे आते हैं, मिट्टी के छींटे हैं, यदि कपड़ों में लग गए हैं तब भी आप इस उपाय को ज़रूर करें। तो पानी से धो दिया है। अब आप खुद देख सकते हैं दोस्तों, आपको कहीं भी नीला रंग दिखाई नहीं दे रहा है। अभी तो कपड़ा गीला है। और दोस्तों जब हम कपड़े को सुखाते हैं ना, तो धूप भी बहुत ही अच्छा, मतलब हम कह सकते हैं नेचुरल ब्लीचिंग का काम करती हैं सनलाइट। तो सनलाइट में कपड़ों को ज़रूर सुखाना चाहिए, इससे जो थोड़े बहुत भी और दाग होते हैं वो भी बिल्कुल निकल जाते हैं। तो ये देखें, आपको जेब में इस तरह से हाथ डालकर दिखा रही ताकि आपको क्लियर दिखाई दे कि हाँ कहीं भी नीला रंग दिखाई नहीं दे रहा है। आप चाहें तो एक बार और भी इसे साफ पानी से धो सकते हैं। अभी मैंने साबुन पानी नहीं डाला दोस्तों, सादे पानी से ही आपको वॉश करके दिखाया। आप देख रहे हैं पानी का रंग में भी हल्का सा दूध टाइप का लग रहा होगा, हल्का सा। ये देखिए, क्योंकि दूध से हमने इसे रगड़ा है, कच्चे दूध से। तो इस तरह से आप किसी भी कपड़े में जिसमें भी इंक लगी है आप निकाल सकते हैं। ये देखिए शर्ट, अब आप कह सकते हैं ना दोस्तों कि वाकई में मैंने आपको बहुत अच्छा तरीका बताया है। इस जेब में जहाँ इंक लगी थी कहीं भी दाग दिखाई नहीं दे रहा। बस अब हम इसे सूखने रखेंगे और सुखाने के बाद तो शर्ट बिल्कुल नए के जैसे ही हो जाएगी। तो बहुत अच्छा तरीका है, आप इस तरीके को ज़रूर ट्राई करें।
और अभी शर्ट गीली है दोस्तों, क्योंकि शाम का समय है, धूप नहीं है, इसलिए मैं आपको बिल्कुल इसे ड्राई करके अभी नहीं दिखा पाई हूँ। परंतु रंग आप देख सकते हैं कि वाकई में इंक का रंग बिल्कुल ही उड़ गया है, बिल्कुल भी आपको दिखाई नहीं दे रहा है। तो कच्चा दूध बहुत ही अच्छा है दोस्तों, मैं तो हमेशा इसी उपाय को करती हूँ जब भी मेरे बच्चे कपड़ों में इंक लगाते हैं। और इस तरह से आप कीचड़ के दाग, इंक के दाग कच्चे दूध से निकाल सकते हैं।
तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो आपको करना है लाइक, साथ ही साथ कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा, और यदि अच्छा लगा हो दोस्तों तो उसे एक छोटा सा लाइक जरूर दें।